क्या याददाश्त वापस आते ही Tara छोड़ देगी Dhruv का साथ? वेल, इस का आने वाला ट्रैक बेहद इंटरेस्टिंग इसलिए होने वाला है क्योंकि अब Tara को धीरे धीरे सब कुछ याद आने लगा है और ऐसे में तो एक सवाल उठना बेहद लाजमी सा हो गया है कि क्या जो Tara है वो अब हमेशा हमेशा के लिए Suryapratap का हाथ थामने वाली है और क्या वो Dhruv का साथ छोड़ देगी? वेल तो चलिए देखते हैं आप सभी का मनपसंद सीरियल dhruv tara samay sadi se pare के आने वाले एपिसोड में क्या कुछ नया खास होने वाला है। हालांकि हम सभी ने पिछले ट्रैक में देखा था कि किस तरीके से जो बिजली यानी कि जो Tara रहती है वो महल छोड़ के वापस जाने वाली रहती है, लेकिन तभी Suryapratap कहीं गुम हो जाते हैं और जिसकी वजह से एक बार फिर बिजली महल में रुक जाती है। लेकिन अभी सीरियल का लेटेस्ट ट्रैक सामने आ चुका है और उसमें आप सभी को देखने को मिलेगा कि किस तरीके से Tara की याददाश्त धीरे-धीरे वापस आने लगी है और ऐसे में वो Shaurya को अब पहचानने लगी हैं। Dhruv को वो कुछ-कुछ बातें ऐसी कहने लगी हैं जिसकी वजह से Dhruv बेहद खुश होते हुए नजर आता है। लेकिन साथ ही आपको ये भी देखने को मिलेगा कि कैसे Suryapratap है उन्हें काफी दिक्कत होता है जब Tara उन्हें नहीं पहचानती है। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या Dhruv का साथ Tara छोड़ देंगी? वेल, इस वीडियो पे आप सभी का क्या राय है हमें कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसे अपनी फेवरेट से अपडेट जानने के लिए देखते रहे FilmiBeat. हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वहां भी हमारे चैनल को जरूर फॉलो करें।